वाइफ की सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल होने के बावजूद भी अगर प्रेगनेंसी नहीं हो रही है तो सबसे पहले हस्बैंड के सीमन टेस्ट करवाइए। अगर किसी भी तरह के उनके इश्यूज हैं जो कि ज़्यादा नहीं है तो सिर्फ उनकी डाइट में कुछ चेंजेस करके ही आप उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती हैं। इसको करना क्या है कि अगर आपके हस्बैंड वेजिटेरियन है तो उनके ब्रेकफास्ट में आपको डेयरी प्रोडक्ट स्पेशली पनीर शामिल करना है, और अगर वो नॉन वेजिटेरियन है तो अंडे स्पेशली बॉयल्ड एग उनके ब्रेकफास्ट में आपको शामिल करने हैं। इसके अलावा एक गिलास दूध में दो लौंग अच्छे तरीके से बॉईल करके दूध को छान के डेली रात को सोने से एक दो घंटे पहले उनको देना है। और और तीसरी और अहम चीज़ उनकी डाइट में पालक और टमाटर को ऐड करना है, जो कि उनकी फर्टिलिटी को बूस्ट करने में, स्पर्म काउंट को बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। टाइम पे आपने उनकी डाइट में ये चेंजेस किए हैं, उस टाइम पे फर्टाइल डेज का भी ध्यान रखिए और साथ साथ में ट्राई भी करते रहिए। प्रॉपर नेचुरल ट्रीटमेंट के लिए आप फ़ोन कंसल्टेशन ले सकते हैं, और अगर स्पर्म काउंट के इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं या फिर नील स्पर्म काउंट हैं तो आप उनको मेल फर्टिलिटी टी या फिर मैका टी, जो दोनों हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, आप ये दोनों या दोनों में से एक आज से ही हस्बैंड को देना स्टार्ट कर दीजिए, कम से कम तीन महीने और मैक्सिमम प्रॉब्लम सॉल्व होने। प्रोडक्ट गाइडेंस पूरी तरह से फ्री है, आप ऑर्डर नंबर इंस्टाग्राम पे सेंड कीजिए, आपको प्रॉपर गाइडेंस दी जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो है बायो में दिया हुआ है, जहाँ से आप बाय कर सकते हैं। Thank you very much.